रोहिणी आचार्य की तमाम मुश्किलें एक बार फिर से बढ़नी शुरू हो गई है और Lalu परिवार इस वक्त टेंशन में है। क्यों है Lalu परिवार टेंशन में और क्या बढ़ गई है रोहिणी आचार्य की मुश्किलें, इसके बारे में पूर्णतः जानकारी दूंगा, पूरी जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. मैं आपको बता दूं जी, जो ये कयास लगाए जा रहे थे कि रोहिणी आचार्य भले ही सारण से चुनाव हार गई हैं, लेकिन उन्हें मीसा भारती की तरह राज्यसभा भेजा जाएगा, जिसके ऊपर कहीं ना कहीं सारे जो भी कयास लगाए जा रहे थे वो खारिज होते हुए नजर आ रहे हैं। अब Lalu प्रसाद ही कुछ खेला करके इस विषम परिस्थिति से रोहिणी आचार्य को निकाल सकते हैं, वरना संभवतः यही देखा जा रहा है कि रोहिणी आचार्य जो है राज्यसभा में चुन के नहीं जाएंगी। नियमों में आए कुछ नए बदलाव की वजह से यह सब मामला सामने आया है। नियम कुछ बदले हैं राज्यसभा में भेजे जाने के, और इस वजह से जो है रोहिणी आचार्य राज्यसभा में जाती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं। मामला क्या है, नियम क्या है, इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दे देता हूं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब रोहिणी आचार्य सारण से चुनाव हार गई राजीव प्रताप रूडी से, तब ये कयास लगाए जा रहे थे, तब लोगों में बातें चल रही थी कि हो सकता है इन्हें राज्यसभा भेजा जाए, और इसके ऊपर जो बातचीत है वो आगे चल के तेज भी हो गया कि रोहिणी आचार्य मीसा भारती की जगह राज्यसभा में जाएंगी। लेकिन अब लेकिन अब दो सीटें खाली हैं राज्यसभा की। विवेक ठाकुर जो कि अभी नवादा के नवनिर्वाचित सांसद हैं, वो लोकसभा पहुंच गए हैं। मीसा भारती जो हैं वो भी पाटलिपुत्रा से जीत के लोकसभा पहुंच चुकी हैं। तो ये दो सीटें राज्यसभा की खाली है और इसके ऊपर Lalu प्रसाद अपने दावेदार खड़ा नहीं कर पाएंगे। एक तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया इनको, इनकी राज्यसभा की सीटें गंवानी पड़ी। भले ये लोकसभा में जीत गए लेकिन राज्यसभा में नुकसान हुआ और अब अपने कैंडिडेट भी खड़े नहीं कर पाएंगे। यहां तक कि रोहिणी आचार्य को भी राज्यसभा नहीं भेज पाएंगे। नियम यह है कि जिसके पास विधायक दल ज्यादा होता है वही राज्यसभा जाता है, और नियम तय देखा जाए जो नया नियम है उसके हिसाब से एनडीए के पास 128 विधायक हैं, जबकि अगर विधायकों की संख्या देखी जाए आरजेडी के पास तो मात्र 115। और इस लिहाज से देखा जाए तो कहीं ना कहीं एनडीए जो है वो राज्यसभा के ऊपर बढ़त बनाए हुए है और यहां पे चर्चाएं तेज हो गई है। कई सारे नाम एनडीए की तरफ से भी आने शुरू हो गए हैं कि ये लोग राज्यसभा में जा सकते हैं, जैसे आर के सिंह जो कि आरा से चुनाव हार चुके हैं, केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं, उनको राज्यसभा भेजने की बातें चल रही है, बातें तेज हो गई है। शहनवाज हुसैन के बारे में भी बात हो रही है कि इनको राज्यसभा भेज दिया जाएगा। उसके बाद अगर बात किया जाए तो सुशील जी, सुशील कुमार को भी हो रहा है कि भाई इनको भी राज्यसभा जो है वो भेजा जा सकता है। तो इतनी कयावात, इतनी बातें तेज हो गई है, लेकिन नहीं जा रही हैं तो वो है रोहिणी आचार्य। अपनी बहन मीसा भारती के सीट पे भी वो चुनाव नहीं लड़ पाएंगी because उनके पास विधायक दलों की संख्या कम है। अगर Lalu प्रसाद कुछ तोल मोल करके किसी तरीके से कोई काम करके इस तरीके का काम कर लेते हैं तो हो सकता है कि ऐसा खेला हो जाए, लेकिन ये अभी होता हुआ प्रतीत नहीं हो रहा है। मतलब राजनीति के माहिर खिलाड़ी लालू प्रसाद यादव के भी बस से बाहर जो है वो मुद्दा जा चुका है। और अगर ये राज्यसभा का चुनाव लड़ती हैं, अगर ये खड़ा होती हैं और अगर ये चुनाव हार जाती हैं तो ये Lalu परिवार की दूसरी सबसे बड़ी हार होगी और कोई नहीं चाहेगा कि रोहिणी आचार्य दोबारा से हारें, क्योंकि सारण में एक बार वो राजीव प्रताप रूड़ी के हाथों लोकसभा का चुनाव अभी हाल फिलहाल हारी है। इसके बाद अगर वो राज्यसभा चुनाव में नॉमिनेट होती हैं, वो चुनाव लड़ने के लिए जाती हैं, तो वहां पे मुश्किलें होंगी। अभी यहाँ पे राज्यसभा सांसद का उपचुनाव होने वाला है और इसको लेके Lalu परिवार काफी सतर्क तो है, लेकिन इसके ऊपर वो कुछ कर नहीं पाएंगे because उनके पास विधायक दलों की संख्या जो है वो बहुत कम है। इस वजह से रोहिणी आचार्य इस चुनाव में पिछड़ती हुई नजर आ रही हैं। रोहिणी आचार्य के ऊपर जो भी मुसीबतें बन रही हैं वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं। बाकी इस बात को लेके, इस खबर को लेके आप क्या सोचते हैं, आपको क्या लगता है, कृपया कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके अपना विचार हमारे तक जरूर पहुंचाइएगा। आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।